Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Umre और स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education, 100% course completion as well as quality content के साथ। कोई दिक्कत नहीं है सर, आपको बस मेरे साथ लगे रहना है, 100% काम हो जाएगा, बिल्कुल झकास तरीके से, मजेदार तरीके से और लाजवाब तरीके से। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम पे बात करूं तो क्लास केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, जिसमें सारे topic wise NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQ, सब कुछ। डीपीपीज और पीवाईक्यूज इसलिए कि आपकी प्रैक्टिस स्ट्रांग हो जाए, साथ ही साथ ई बुक्स, ई नोट्स। भैया नोट्स इंपॉर्टेंट है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप अपने नोट्स को उठा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। बाकी आप जानते हैं Magnet Brains का एक और चैनल है Magnet Brains हिंदी मीडियम, जो CBSE और दिल्ली बोर्ड के साथ आपके MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड, इसको भी आपको प्रोवाइड किया जाता है फुल कोर्स कंटेंट, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन दी जाती है। जो सेगमेंट इंग्लिश मीडियम में है वही सेगमेंट आपको हिंदी मीडियम में भी प्रोवाइड किया जाता है। डन। तो सर कहां तक थे? ओके, amines का ncert सॉल्यूशन निपटा दिया गया था। ओके, तो आज बारी है एमसीक्यू की। आज बारी है एमसीक्यूज की। वन से लेकर फिफ्टीन तक के एमसीक्यू होने वाले हैं। मजा आएगा सर जी। चैप्टर नाइन amines के आज एमसीक्यू पे तूफान मचाने वाले हैं अपन, मजा आएगा सर। जल्दी आ जाओ, पेन कॉपी बुक लेके चालू करने वाले हैं बढ़िया तरीके से, मजेदार तरीके से चालू करने वाले हैं और शानदार तरीके से खत्म करेंगे। बिल्कुल आ गए सब लोग, डन, चालू करें? यस सर। तो क्या बोलता है पहला question sir? The correct IUPAC name for CH2 double bond CH, CH2 NH CH3 is। Sir जी बहुत आसान क्वेश्चन दिया हुआ है। तो देखा भैया, एक बार और रीड करते चलो। मैंने आप लोग को दिया था यार कि उम्मीद थी मुझे कि बना लोगे यार, ठीक है। The correct IUPAC name for this is क्या? मैंने कहा ठीक है सर, ओपन करो। जब तक आप ओपन नहीं करोगे ना आपको चीजें समझ में नहीं आएंगी। ये देखो, ये देखो, बिल्कुल <coughs> दिख रहा है। अब अगर आप ध्यान से देखो तो सर लॉन्गेस्ट चेन में तो अपन इसको लेंगे, मतलब एन इस साइड से जाएगा, ठीक है, और ये वाला जो है ये उसके साथ में ब्रांचिंग में। मैंने कहा ठीक है सर, तो बिल्कुल बढ़िया तरीके से पहले तो ये मान लो कि एन इससे जोड़ा है तो भैया एन मिथाइल तो आना ही आना है, एन मिथाइल तो आना ही आना है। अब अगर आप यहां से देखो तो भैया यहां से काउंटिंग फंक्शनल ग्रुप लगाए तो वन टू थ्री, तो भैया क्या हो जाएगा,
प्रोपेन, टू पे क्या लगा है? ईन, और वन पे क्या लगा हुआ है? अमाइन। सर ये होना चाहिए N methyl propane two ene one amine. देखें आप जरा, या तो प्रोपेन, अच्छा एक चीज और है, बहुत सी बुक्स में यहाँ प्रोपेन भी लिख सकते हैं और प्रॉप भी लिख सकते हैं, एक ही बात है सर, कोई दिक्कत नहीं है। हम सिंगल बॉन्ड नहीं भी बताएंगे तो भी अंडरस्टूड है, और बता भी देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आ जाइए सर। सर ये अलाइल फलाइल तो नहीं है, ये भी अमीनो भी नहीं है, ये भी नहीं है सर। डी चेक करिए, डी चेक करो भैया, डी, डी फॉर धोखा, भाई धोखा मिल गया रे, है ना, धोखा मिल गया है, ठीक है, बड़े परेशान है लड़के लोग, ठीक है, बढ़िया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर वन बिल्कुल बढ़िया तरीके से सॉल्व, ठीक है। चलो जल्दी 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 फटाफट आएंगे तभी अपन आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली। डन, चलिए पहला question clear, okay done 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 done. अगला सर क्या बोलता है, अगला क्वेश्चन क्या बोलता है सुनेंगे। In order to prepare a primary amine from an <coughs> alkyl halide with simultaneously addition of one CH2 group in the carbon chain, the reagent used in the source of nitrogen is. देखो पहली बात कह रहा है हमको अल्काइल हैलाइड से प्राइमरी अमीन बनाना है, ठीक है, तो आपके पास अल्काइल हैलाइड होगा कोई, ये मान लो, इससे आपको प्राइमरी अमीन बनाना है, ठीक है भैया बना देंगे। तो सर देखिए N A N A two भी ले सकते हैं, ये प्राइमरी अमीन बना देगा, N A N three भी बना देगा अगर आप कोशिश करोगे तो, ये भी प्राइमरी अमीन बना देगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी प्राइमरी अमीन बना देगा। लेकिन अब उसने एक और चीज बोली है, उसी के साथ प्राइमरी अमीन तो चाहिए ही है, एक कार्बन भी बढ़ा हुआ चाहिए। कह रहा है कि भैया सी एच टू ग्रुप भी चाहिए मेरे को साथ में, प्राइमरी अमीन तो आए और साथ ही साथ एक कार्बन भी बढ़ के आए। <laughs> तो सर ना तो ये कार्बन बढ़ा सकता है, ना तो ये कार्बन बढ़ा सकता है, ना तो ये कार्बन बढ़ा सकता है। मैंने पढ़ाया है कार्बन सिर्फ एक ही व्यक्ति बढ़ा सकता है जिसका नाम है KCN। कैसे मैं बताता हूं, देखो पूरी ले आओ पहले KCN को। जैसे ही आप KCN को लेके आएंगे KCl हट जाएगा और साइनाइड लग जाएगा, लग जाएगा कुछ इस तरीके से लगा। अब इसका करा दो रिडक्शन, कराओ रे कराओ, रिडक्शन कराओ, चलो L I A L H four, ठीक है। तो अब ध्यान से देखो, दो बॉन्ड टूटेंगे, एक दो तीन चार, तो दो एच इसके पास, दो एच इसके पास, तो C H three C H two N H two. अगर आप ध्यान से देखो तो सर एक कार्बन बढ़ गया और पूरा का पूरा सी एच टू ग्रुप बढ़ गया, पूरा का पूरा सी एच टू ग्रुप बढ़ गया। इसीलिए जो फाइनल आंसर जा रहा है अपना, इसीलिए जो फाइनल आंसर जा रहा है वो जा रहा है cute answer, C for क्यूट आंसर। जल्दी एक बार भैया लाइक शेयर करेंगे फटाक से, जल्दी एक बार भैया लाइक शेयर करेंगे फटाक से, जल्दी एक बार भैया लाइक शेयर करेंगे फटाक से, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। डन डना डन डन। तो दो क्वेश्चन हो गए बढ़िया तरीके से, बिल्कुल शानदार मजेदार लाजवाब, एक नंबर एक नंबर एक नंबर एक नंबर एक नंबर, जल्दी चलो। केसीएन हो गया सर, केसीएन हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बढ़िया। चलो आगे बढ़ू, बढ़ू क्या नहीं बढ़ू? बिल्कुल यस सर। तो दो क्वेश्चन हो गए, अब आगे यस क्या बोल रहा है? The best reagent for converting two phenyl propane amide into two phenyl propane amine. चलो पहले प्रोपेन अमाइड बनाओ। प्रोपेन अमाइड का मतलब होगा सर ये, ठीक है, और टू पे फिनाइल लगाए तो ये वन होगा तो ये टू हो जाएगा। चलो ये देखो, ये देखो, दिख रहा है। अब अगर मैं इसकी बात करूं आगे, इसकी बात करूं आगे, तो भैया क्या होने वाला है? क्या बोल रहा है? Two phenyl propane amine, amine amine amine. Sir ये बनाना है अपन को, अपन को ये बनाना है, अपन को ये बनाना है, ये देखो अपन को ये बनाना है। तो सर क्या कोई कार्बन कम हो रहा है क्या? नहीं सर, इधर भी तीन कार्बन है, इधर पे भी तीन कार्बन है, बस हुआ क्या ये देखिए सर, यहां पर आपके पास ऑक्सीजन थे, यहां पर ऑक्सीजन की जगह हाइड्रोजन आ गया, मतलब रिडक्शन हुआ है, मतलब रिडक्शन हुआ है। सर ये तो हॉफमैन है, हाँ ये एक चांस बन सकता है। Iodine in the presence of red phosphorus, नहीं सर ये भी नहीं होगा सर, लेकिन हमें रिड्यूसिंग एजेंट भी तो लगेगा, बिना रिड्यूसिंग एजेंट के थोड़ी काम कर पाओगे सर। यहां पर होगा ये टू एच टू, ये होगा। तो सर आंसर है ये वाला, D is the right answer. अकेले एक्सेस ऑफ हाइड्रोजन से नहीं हो पाएगा रिडक्शन, रिड्यूसिंग एजेंट लगेगा ही लगेगा, L I A L H four, reducing agent लगेगा ही लगेगा, बिल्कुल। तो क्या होगा सर देखिए जरा बता देता हूं, ये आपका ऑक्सीजन जाएगा दो हाइड्रोजन लेके, दो वैलेंसी फ्री, सी एच टू बन जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं आने वाली, कोई दिक्कत की बात नहीं आने वाली। तो फिर से धोखा इज द राइट आंसर, धोखा इज द राइट आंसर. चलो भाई जल्दी चेक कर लो, जल्दी चेक कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, धोखा इज द राइट आंसर.
जल्दी चेक कर लो भाई, जल्दी चेक कर लो, बिल्कुल बढ़िया मजेदार शानदार। चलो हो जाए तो बताइएगा जरूर, हो जाए तो बताइएगा जरूर, ए वन तरीके से। क्लियर? चलो आगे बढ़ेंगे अब। हाँ, Which of the following would not be a good choice for reducing nitrobenzene to aniline? अच्छा, कौन सा गुड चॉइस नहीं है नाइट्रोबेंजीन से एनिलीन के लिए? ये बनाना है सर, पक्की बात है, ये तो रिडक्शन है सर, और ह्यूज रिडक्शन है सर, ह्यूज। देखो इसके लिए मैंने दो फेवरेट चीजें तो आपको बताई थी, सबसे फेवरेट चीजें तो मैंने आपको बताई थी, F E S C L करवा दो या S N S C L करा दो, ये तो दोनों फिक्स हैं, तो इन पे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब बाकी आ रहा है एच टू एन आई और L I L H four. Sir देखिए यार, इधर पे क्या हो रहा है कि कैटलिस्ट के प्रेजेंस में नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमें क्या है दो दो नाइट्रोजन हटाने हैं, तो सबसे <coughs> ये भी करवा देगा लेकिन आपका बी नहीं करवा पाएगा। तो यहां पर बी जो है ना वही आपका आंसर होगा, क्योंकि बी एक ऐसा व्यक्ति है भाई वो छोटा मोटा काम करवा देगा, ब्यूटीफुल आंसर, छोटा फोटा हाँ काम करवा देगा, लेकिन आप कैटलिस्ट के प्रेजेंस में रिडक्शन करवा के दो ऑक्सीजन को रिमूव करवा दें, वो पॉसिबल नहीं है, वो पॉसिबल नहीं है। तो ये आपका फोर्थ वाला आंसर होता है समाप्त, बिल्कुल बढ़िया तरीके से फोर्थ वाला आंसर होता है समाप्त, एक नंबर। <coughs> जल्दी नोट डाउन करेंगे सर, कोई दिक्कत तो नहीं। चलिए भाई कितने फटाफट हो रहे हैं तेजी में। अब आता है फिफ्थ, अब आता है फिफ्थ, क्या बोल रहा है भाई? चलो, among the given set of reactant the most appropriate for preparing secondary amine, secondary amine बनाना है। मैंने कहा ठीक है सर। पहला क्या दिया हुआ है? पहला दिया हुआ है सेकेंडरी हेल्को हेलो अल्केन, तो सेकेंडरी हेलो अल्केन तो ऐसा ही होगा, ये दे दिया सेकेंडरी हेलो अल्केन, इसकी रिएक्शन अमोनिया के साथ। अमोनिया को कैसा लिख सकता हूं? ऐसा लिख सकता हूं, बिल्कुल। अगर ऐसा लिखा मैंने, अगर ऐसा लिखा तो ये H और ये Br हटे आएगा। अगर आप देखो तो नाइट्रोजन के पास दो हाइड्रोजन दिख रहे हैं और दो हाइड्रोजन दिख रहे हैं, दैट मीन्स ये प्राइमरी है। तो भैया ये तो सेकेंडरी नहीं बना, आपको सेकेंडरी बनाना है, आपको सेकेंडरी बनाना है भैया, ये तो नहीं बना, तो ये तो पॉसिबल नहीं है, ये तो पॉसिबल नहीं है। मैंने कहा ठीक है सर, <coughs> इफ पॉसिबल नहीं है तो फिर कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, आगे बढ़ के देखते हैं। आ जाओ ये वाला, वही सेम चीज, किससे करवाना है? NaCN। क्या हो जाएगा सर? सर अपन सब जानते हैं साइनाइड लग जाएगा, ये लग गया साइनाइड ये। अब वो कह रहे हैं इसका रिडक्शन करवा दो, देखो ना H2 और PT रिडक्शन करवा दो। अगर आप रिडक्शन करवाओगे तो सर CH2 हो जाएगा, CH2 NH2 यही होगा। फिर अगर आप प्यार से देखो, फिर अगर आप प्यार से देखो तो आपको फिर यहां पर NH2 दिख रहा है। NH2 मतलब प्राइमरी अमीन है, तो सर इससे भी प्राइमरी अमीन नहीं बन रहा है। और सर गैब्रियल थैलामाइड से तो बनेगा ही नहीं प्राइमरी अमीन, सॉरी सेकेंडरी अमीन नहीं बनेगा गैब्रियल थैलामाइड से, इससे भी सेकेंडरी नहीं बन रहा है क्योंकि प्राइमरी बन रहा है। अब बचा एक ही ऑप्शन, तो सर जब <laughs> एक ही ऑप्शन बचा है तो यही आंसर होगा। सर इससे कैसे बनेगा पहले वो तो देख ले, तो मैंने कहा वो बताता हूं मैं। तो फाइनली आंसर तो मिल गया सी फॉर कूट, क्योंकि पहले दो नहीं बना पा रहे तो फिर तो कोई नहीं बना पाएगा, क्योंकि <coughs> गैब्रियल थैलामाइड तो प्राइमरी अमीन बनाता है, तो गैब्रियल थैलामाइड से तो बनेगा ही नहीं। भैया देखिए अब आता है अपना कौन, ये वाला, ये देखते हैं अपन प्राइमरी अमीन। ये लो मैंने ले लिया NH2, किससे करवाना है? आ, ये डबल बॉन्ड और ये H। अब देखो इसमें क्या होता है, हम जानते हैं इसके पास लोन पेयर है, ठीक है, ये ऊपर जाएगा माइनस बनाएगा और ये प्लस बनाएगा, प्लस बनाएगा तो ये इस पे चिपकेगा, चिपकाओ भैया CH3N, भैया क्या जुड़ा हुआ है, उसके पास दो H जुड़े हुए हैं। अभी अपन देखते हैं क्या हो सकता है। इसके पास जुड़ गया C, उसके पास CH3, यहां पर H, यहां पर O माइनस। दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है। अब क्या होता है सर, सबसे पहली बात, सबसे पहली बात ध्यान से सुनना है, इसके ऊपर आ गया पॉजिटिव चार्ज, तो भैया इसको तो अपना लोन पेयर वापस लेना है किसी भी हाल में, इसको अपना लोन पेयर क्या करना है, वापस लेना है किसी भी हाल में। अब यहीं पर आपने क्या करवा दिया सर, हाइड्रोजन भी दे दिए, क्या दे दिया आपने, हाइड्रोजन भी दिए, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इससे लोन पेयर छुड़ा लेगा, किससे, इस वाले से, तो ये H प्लस बन जाएगा, ये H प्लस, ये आपका क्या हो जाएगा सर जी, O माइनस, ये क्या बन जाएगा आपका O माइनस, तो ये O, ये H और एक इधर से H मिलके बना लेगा H2O। अब क्या बचा वो देखना, CH3 बचा है, ठीक है, उससे क्या जुड़ा हुआ N, N के पास क्या जुड़ा हुआ है H, फिर बगल में आओ क्या जुड़ा हुआ है C, उसके पास ये हो जाएगा CH3 और एक H इससे मिल जाएगा और ये आपका H। ये देखिए अब अगर आप प्यार से देखें तो इस नाइट्रोजन को फोकस करिए सर, इस नाइट्रोजन पे कितने कार्बन जड़े हैं, दो, मतलब ये सेकेंडरी अमीन है, और सेकेंडरी अमीन है इसलिए बोला था C for कूट आंसर, C for कूट आंसर। जल्दी नोट डाउन करेंगे सर, यही बोला था सी फॉर कूट आंसर, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं। डन डना डन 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 डना डन डन, बिल्कुल सही है, एक तरफा। चलिए कूट आंसर फाइनली हो गया सर बढ़िया तरीके से। बढ़े अगले वाले पे, यस सर, ये लीजिए सर। <coughs> भाई पता है पूरी रिएक्शन याद दिला देंगे ये सारे। कौन कह रहा है बेस्ट रिएजेंट किसके लिए? टू फिनाइल प्रोपेनामाइड। सर ये अभी आया था <laughs> सुनने में तो। हम्म, अभी ऐसा क्वेश्चन देखा था ना, ये रहा हमारा टू फिनाइल प्रोपेनामाइड। इससे क्या बनाना है? वन फिनाइल इथेनामाइड, ठीक है, वन फिनाइल इथेनामाइड ना, ठीक है। तो मतलब ये कुछ ऐसा कहना चाह रहे हैं, यही है ना वन फिनाइल इथेनामाइन, ये बनाना है, <coughs> ये बनाना है सर। देखिए यहीं पर वन रहेगा तो वन पे ही लगा है इथेन अमाइन, ये बनाना है सर। तो सर आप खुद देख रहे हो इसमें हुआ क्या है, इधर से इधर जाने में क्या हुआ सर, सिर्फ ये गायब हो गया, कार्बोनिल गायब, कार्बोनिल ग्रुप निपट गया। और सर कार्बोनिल ग्रुप कब जाता है? जब एक रिएक्शन होती है जिसका नाम है Hofmann bromamide degradation, Hofmann bromamide degradation. तो बी आर टू के साथ या तो एन ए ओ एच ले लो या तो के ओ एच ले लो, इस रिएक्शन को कहते हैं हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन। और अगर आप ध्यान से देखें तो सर ना तो ये, ना तो ये हॉफमैन है, ना तो ये है, सर बी है हॉफमैन। देख रहे हो आज तो सारे आंसर ब्यूटीफुल ही आ रहे हैं सर, आज तो सारे आंसर ब्यूटीफुल ही आ रहे हैं। तो भैया एक बार जरूर कमेंट में लिखेंगे Hofmann bromamide reaction OP, Hofmann reaction OP, जल्दी, हॉफमैन रिएक्शन ओपी <coughs> जल्दी। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी समाप्त, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी समाप्त। चलो जल्दी जल्दी जल्दी, <coughs> बढ़िया बढ़िया बढ़िया, ए वन, ठीक है डन। चलो <coughs> ये देखिएगा, An organic compound A on treatment with ammonia gives B, which on heating gives C. When treatment with bromine in the presence of KOH produces ethyl amine. जिसको अपन कह रहे हैं कंपाउंड ए क्या होगा। देखो ए के साथ आपने क्या किया, ट्रीटमेंट विथ अमोनिया, तो आपको मिल गया बी, ठीक है। बी को जब आपने हीट किया तो आपको मिला सी, ठीक है। सी के साथ आपने क्या करा, bromine in the presence of KOH, तो आपको मिला इथाइल अमीन। अच्छा एक बात सुनिएगा मेरी, बस अभी पिछली वाली रिएक्शन में एक नाम पड़ा था, ये जब भी होता है और फाइनल प्रोडक्ट अमीन बन रहा है तो ये हॉफमैन होगी, पक्की बात है क्या नहीं, हॉफमैन होगी। और हॉफमैन अगर ये है तो इसने सीओ हटाया होगा बस। तो यहां से मैं सी को अगर प्रिडिक्ट करूं तो सी तो ये होना चाहिए, यही है सी। क्यों है? क्योंकि ये कार्बोनिल ग्रुप हट जाएगा और बाकी ये बन जाएगा, तो ये सी है भाई। अब आप देखो सर ए और बी क्या हो सकता है। अब देखो सर मैं समझाता हूं, यहां पर आपको हमेशा हर जगह अगर आप ध्यान से देख रहे हैं, देखिए ये तो अपन को गुमराह करने के लिए दिया, ये तो हटाई दो। तीनों कार्बोक्सिलिक एसिड है, मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड से ही आया होगा, पक्की बात है। तो तीन कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड होगा, ठीक है सर जी। तो मैं बनाता हूं तीन कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड और रिएक्शन में याद दिलाता हूं आपको जरा। देखो ये रिएक्शन ऐसी है, इसकी रिएक्शन आपने अमोनिया से कराई, बहुत शानदार। तो पता है क्या बनेगा? C H three C H two C O O N H four positive, ये बनता है। एन एच फोर पॉजिटिव ये बनता है, ये बनता है एन एच फोर पॉजिटिव। और जैसे ही मैं इसको हीट करता हूं, जैसे ही फिर मैं इसको हीट करता हूं, सर ये मेरा ए है और ये मेरा बी है। जैसे ही मैं इसको हीट करता हूं तो सर यहां से एच टू ओ बाहर हो जाता है। क्या बाहर हो जाता है? ओ एच और इसका एच, इधर से दो, क्या बोलते, दो एच चले जाएंगे और एक ऑक्सीजन, तो यहां से हो जाएगा माइनस एच टू, और जब माइनस एच टू हो जाएंगे तो ये बनेगा सी ओ एन एच टू, ये वाला। तो ये आपका कंपाउंड सी है। तो ये रहा ए बी सी और आपका लास्ट वाला क्या है, डी मान लो उसको। तो फाइनली उसने पूछा ए क्या है, तो ए अपन को दिख रहा है प्रोपेनोइक एसिड है। क्या है सर जी? प्रोपेनोइक एसिड है, और प्रोपेनोइक एसिड ये रहा डी। लो भैया इस बार धोखा मिल गया, आप लोग सोच रहे होंगे बी आएगा, बी का डी हो गया, बी का डी हो गया, बी का डी हो गया। <coughs> क्या हो गया भैया? बी का डी हो गया। चलो <coughs> बी का डी हो गया। चलो जल्दी, ये अच्छा क्वेश्चन था भैया। चलो जल्दी जल्दी जल्दी, तेजी में करेंगे थोड़ा सा, जितना तेज करेंगे उतना फायदा हो जाएगा। पक्का डन हो गया। चलो ये लीजिए सर, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है the source of nitrogen in Gabriel synthesis of amine is. Gabriel phthalimide synthesis. तो सर उसमें तो हमें याद है कि सीधे से गैब्रियल थैलामाइड सिंथेसिस में कहीं से सोडियम नाइट्राइट नहीं आता, पोटेशियम नाइट्रा साइनाइड भी नहीं आता और सोडियम अजाइड भी नहीं आता। हमें जो गैब्रियल साइना गैब्रियल थैलामाइड मिलता है वो हमें ऐसा मिलता है, उसको हम ऐसा बना के रखते हैं।
ये पोटेशियम थैलाइमाइड, यहां से सारी चीजें होती हैं। तो भाई ये तो सिंपल सी रिएक्शन थी, रिएक्शन के अंदर ही तो मिलता है पोटेशियम थैलाइमाइड, यहीं से हमें नाइट्रोजन का सोर्स प्रोवाइड होता है, यही हमारा सोर्स है नाइट्रोजन का। कोई हम बाहर से नहीं बुलाते, ना हम केसीएन की मदद से बुलाते हैं, ना सोडियम नाइट्राइट और ना सोडियम अजाइड की मदद से, कुछ भी नहीं। हम सीधे यहीं से डी को लेते हैं बढ़िया और शानदार तरीके से, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं आती। हमने कहा बढ़िया है सर, <coughs> हमने कहा बढ़िया है सर, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है, बढ़िया चल रहा है, एक नंबर, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। चलो डन, ये हो गया अपना एट्थ क्लियर। स्ट्रॉन्गेस्ट बेस, चलो एक्वस मीडियम की बात हो रही है सर, आपको याद हो तो यहां पर गैशियस और एक्वस में लड़ाई हुई है जम के। गैशियस में याद करो, गैशियस मीडियम में अपना टर्शरी हमेशा आगे आता है, जो टर्शरी होता है वो सबसे ज्यादा बेसिक होता है, किसमें, गैशियस में। लेकिन मैंने आपसे बात करी है एक्वस को लेके, तो एक्वस मीडियम में सेकेंडरी सबसे ज्यादा बेसिक होता है। कौन होता है सर जी? सेकेंडरी सबसे ज्यादा बेसिक होता है। अब मैं कहता हूं सबके स्ट्रक्चर बना लो। सबसे पहले दिया हुआ है मिथाइल अमीन, ये प्राइमरी है। डाइमिथाइल अमीन ये लीजिए, फिर यहां पर ट्राईमिथाइल अमीन ये, और ये आपका एनिलीन। एनिलीन तो सबसे कम बेसिक है सर, तो एनिलीन को तो गोली मार दो। रही बात प्राइमरी को भी गोली मार दो, ठीक है। अब अगर गैसियस होता तो मैं टर्शरी के साथ जाता, लेकिन उसने मुझसे एक्वस मीडियम में पूछा, देखिए ना, out of the following the strongest base in aqueous solution, तो फिर मैं किसके साथ जाऊंगा आप सब लोग जानते हो। मैं किसके साथ जाऊंगा आप लोग सब जानते हो, डाईमिथाइल, क्योंकि ये सेकेंडरी है। ये क्या है सर जी? सेकेंडरी है, और सेकेंडरी के साथ जाना बनता है, सेकेंडरी के साथ जाना बनता है। कोई दिक्कत तो नहीं, कोई परेशानी तो नहीं? जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी, बढ़िया तरीके से जल्दी नोट डाउन करेंगे, मजा आ जाएगा सर जी। सेकेंडरी हो गया B for beautiful, B for beautiful answer, ठीक है, बी फॉर ब्यूटीफुल आंसर। हटा दूं जल्दी बताओ, हटा दूं जल्दी बताओ, जल्दी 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 फटाफट हटा दूं तो बोलिए, ठीक है। ये लीजिए sir, CH3CONH2 on reaction with NaOH and Br2 in alcoholic medium gives। अरे भाई भाई ये क्या कर दिया इससे भाई, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, कुछ ncert एग्जाम्पलर के हैं, कुछ पेपर में आए आते हैं ऐसे क्वेश्चन भाई। अच्छा एक बात और, आपको लगता होगा यार ये तो कितने इजी है, पता क्यों? क्योंकि अपन भाई उतनी प्रैक्टिस कर चुके हैं। इस रिएक्शन को कहते हैं हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन, जिसका काम होता है भाई किसको उड़ा देना, CO, carbonyl group को उड़ा देना। किसको उड़ा देना? कार्बोनिल ग्रुप को। तो यहां पर सिर्फ आपका बचता है C H three N H two, जिसको मिथाइल अमाइन कहते हैं। क्या कहते हैं? मिथाइल अमाइन। साथ ही साथ सोडियम कार्बोनेट, वाटर और आपका KCl वगैरह भी, सॉरी NaBr वगैरह भी निकलता है। लेकिन यहां पर बिल्कुल बढ़िया तरीके से ये तो कहीं से नहीं बनता, अमीन ही बनता। ये चलो एक ऑप्शन होता, लेकिन भाई क्या है कि अपन का एक कार्बन कम हो जाता है, दिक्कत ये। अगर रिडक्शन करवाता तो नीचे वाला बन जाता। तो आंसर है बी। देखो यार आज ब्यूटीफुल आंसर्स तो आ रहे हैं, भर भर के आ रहे हैं। चलो एक बार और, Hofmann bromamide OP in the comment section, Hofmann bromamide OP in the comment section, कोई दिक्कत की बात नहीं, डन, सही चल रहा है सर, <clears throat> बढ़िया बढ़िया बढ़िया, एक नंबर, <clears throat> कोई दिक्कत तो नहीं। बढ़े आगे, आगे बढ़ जाएं, जल्दी बोलो, क्या बोलती पब्लिक? कुछ नहीं, चलो हाँ अब यहां पर आ जाइए। The correct increasing order of basic strength for the following compound is. भैया बेसिक स्ट्रेंथ की बात हो रही है, मैंने क्या पढ़ाया आपको बेसिक स्ट्रेंथ में? सर अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो बेसिक कैरेक्टर ज्यादा होगा, ठीक है। अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो आपका बेसिक कैरेक्टर फिर क्या होगा सर जी? कम होगा, ठीक है। वैसे तो तीनों के तीनों भाई बेंजीन वाले दे दिए, बेंजीन खुद विड्रॉइंग है तो कम होगा, लेकिन अब इनमें कंपेयर करना है तो देखिए जरा ध्यान से सर, इसको कहते हैं इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, तो ये क्या करेगा? बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ाएगा। ये क्या होता है? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। लो भैया ये तो जिंदगी बर्बाद कर देगा, क्योंकि एक तो बेंजीन खींच रहा है, ऊपर से फिर ये भी खींच रहा है, तो मैंने कहा ठीक है, इसके पास कुछ भी नहीं है, बीच का है ये, ठीक है। तो सर सबसे ज्यादा बेसिक कौन होगा? जिसके पास डोनेटिंग है, तो भैया ये मतलब थर्ड वाले सबसे ज्यादा बेसिक होने वाला है। क्यों क्यों क्यों? इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। अगर ये खींच भी रहा होगा तो ये यहां से इलेक्ट्रॉन देगा, ये यहां से खींचेगा तो फिर बेंजीन कहेगा चल ठीक है तू दे रहा है तो ऊपर वाले को छोड़ देता हूं मैं, ऐसा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर देखिए सर ये भी खींच रहा है और ये कहेगा ए, ए खींच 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 जल्दी खींच, तो बेचारे के पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं छोड़ेंगे, वो किसी को दे ही नहीं पाएगा, दे ही नहीं पाएगा, लुईस बेस ही नहीं होगा। अब यहां से एक ही बंदा खींच रहा है और यहां दो खींच रहे हैं, तो भैया ये कम खींच पाएगा, तो फिर इसका नंबर आएगा, तो अब आएगा फर्स्ट वाला और फिर सबसे कम आएगा सेकंड वाला, ठीक है। इस ऑर्डर को याद रखना है बस आपको, अगर आप इस ऑर्डर को याद रह गए तो ये कहलाता है बेसिक ऑर्डर। तो ये <coughs> अब देखिए कौन सा है, थर्ड थर्ड थर्ड, अरे एक ही में ही है, तो यार भाई आज तो यार डमरू बज रहा है यार धोखे का बहुत। चलो भाई डी फॉर डमरू, डमरू बजा लो भाई, डमरू जम के डमरू बजाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो डी आ गया आंसर, आंसर है अपना डी। चलो D is the right answer, बिल्कुल सही जा रहे हैं, <coughs> बिल्कुल सही जा रहे हैं, फटाफट तेजी में, तेजी में, तेजी में, तेजी में। D is the right answer. <coughs> चलो कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई परेशानी तो नहीं है, मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए। बढ़ू आगे, ठीक है। हाँ अच्छा, इस रिएक्शन को भूले तो नहीं हो? बताता हूं क्या है, बताता हूं, बताता हूं क्या है। देखो क्लोरोफॉर्म और साथ ही साथ क्या है, अल्कोहलिक KOH। अगर कोई कमेंट सेक्शन में मुझसे पहले लिख दे तो मैं मान जाऊं कि ये आंसर क्या है, कोई मुझसे पहले लिख दे तो मैं मान जाऊं। भैया इसको कहते हैं कार्बल अमीन रिएक्शन, याद है क्या? कार्बल अमीन रिएक्शन, इसका दूसरा नाम क्या था? आइसोसाइनाइड टेस्ट, याद है? आइसोसाइनाइड टेस्ट। बेटा इस पे मैंने एक अलग से वीडियो ही बना के रखा था जो बहुत काम का था, बहुत जरूरी था। अब देखो ध्यान से, आ जाओ, ये देखिए, ये सी एच टू से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो दिख रहा है ये कन्वर्ट हो जाता है आइसोसाइनाइड में, तो ये बनेगा एन सी, फिर उसके बाद आपका के सी एल और आपका एच टू ओ, तो ये कंपाउंड तैयार होगा सर, ये कंपाउंड तैयार होगा भाई। अब चेक कर लो भाई, देखो आइसोसाइनाइड में साइनाइड तो बनेगा नहीं, और ये हेलो अल्केन तो दिखना नहीं है, अल्कोहल भी नहीं दिखना है। आंसर है कितना बढ़िया बी, जिसको रिएक्शन आती है उसको मजा आ जाएगा। तो भैया एक बार कमेंट सेक्शन में लिखेंगे carbyl amine reaction OP, comment section में एक बार कार्बल अमीन रिएक्शन ओपी, जल्दी। बारहवां क्वेश्चन यहां पर होता है खत्म। भाई देखो बहुत तेजी में जा रहे हैं क्वेश्चंस लेके, बढ़िया तरीके से चल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम की बात यहां पर नहीं है। चलो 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 जल्दी, टाइम नहीं है मेरे पास, फटाफट हो गया डन, चलो ठीक है भाई। ये मजेदार क्वेश्चन है, एक नंबर, जरा पढ़ के देखो। चलिए सर, सर करे क्या, बताएं क्या, सोचा कुछ पढ़ा भाई, क्वेश्चन पढ़ा करो, बहुत शानदार आया। Which of the following compound will dissolve in an alkali solution after it undergo with Hinsberg reagent? किस किस को याद है हिंसबर्ग, जरा बताओ भाई। भाई हिंसबर्ग क्यों आया था, किस किस को याद है जरा बताओ।
हिंसबर्ग रिएजेंट क्यों आया था, किस किस को याद है, जरा हाथ ऊपर कर लो भाई। मेरे को तो याद है हिंसबर्ग। सर हिंसबर्ग का काम था प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी amines के बीच में डिस्टिंग्विश के लिए। प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी amines के बीच में डिस्टिंग्विश करने आया था कौन? हिंसबर्ग रिएजेंट। हमने कहा ठीक है सर। सर तो क्या हुआ था? चलो मैं पूरी रिएक्शन तो नहीं लिखूंगा, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो आपको बता ही सकता हूं। अच्छा मुझे कमेंट सेक्शन में कौन बताएगा हिंसबर्ग रिएजेंट क्या होता है? मैंने पढ़ाया है आप लोग को, पूरी रिएक्शन तो नहीं लिखूंगा लेकिन मैं आपको बताऊंगा जरूर। भाई मुझे कौन कमेंट सेक्शन में बताएगा हिंसबर्ग रिएजेंट क्या होता है? चलो जल्दी जल्दी जल्दी, कोई भी जिसको याद हो भाई, ये वाला भी अलग से टेस्ट करवाया है मैंने, बिल्कुल करवाया क्योंकि काम का है बेटा। यहां जैसे ये रिएक्शन होती थी, ये बनाता है एन अल्काइल सल्फोनामाइड। जी हां, एन अल्काइल सल्फोनामाइड, जिसको याद हो, ठीक है। और ये जो होता था वो सॉल्युबल होता था अल्कली के अंदर, सॉल्युबल इन अल्कली, ठीक है, हम्म, सॉल्युबल इन अल्कली। और ये जो सेकेंडरी अमीन था ये भी बनाता था, लेकिन ये क्या बनाता था? एन एन डाई अल्काइल सल्फोनामाइड। लेकिन एक दिक्कत हो गई थी, इसके पास वो एसिडिक नेचर वाला हाइड्रोजन नहीं था, इसीलिए ये इनसॉल्युबल था। किसके अंदर? अल्कली के अंदर। मैंने कहा बहुत बढ़िया सर, बिल्कुल टेस्ट याद आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। और टर्शरी वाला तो लिख देते हैं यार, क्यों छोड़ रहा बेचारे को, हिंसबर्ग रिएजेंट। तो इसने तो बहुत ही बढ़िया रिएक्शन दी थी जिसका नाम था नो रिएक्शन, तो इसने तो कुछ दिया ही नहीं था। अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है जरा पढ़ो फिर से। उसने कहा which of the following compound will dissolve in an alkali after it undergo reaction with Hinsberg. Hinsberg के साथ रिएक्ट करने के बाद अल्कली में कौन डिसॉल्व हो जाएगा? सर जी ये वाला, और ये वाला मतलब प्राइमरी अमीन, सिर्फ प्राइमरी अमीन डिसॉल्व होगा। तो आ जाओ सर, आपको ढूंढना है NH2। सर यहां देखिए ये तो सेकेंडरी है क्योंकि NH है, NH है सर सेकेंडरी है। सर ये देखो एक भी H नहीं है, टर्शरी है। आहा हा आहा हा, तो ब्यूटीफुल आंसर।
Beautiful answer. भाई हिंसबर्ग रिएजेंट क्या होता है मुझे जरा कमेंट सेक्शन में बताइए जल्दी, फिर मैं आपको जैसे ही वीडियो लास्ट हो जाएगा तो बताऊंगा जरूर क्या होता है हिंसबर्ग रिएजेंट। हिंसबर्ग रिएजेंट क्या होता है वो मैं आपको कमेंट सेक्शन में बताऊंगा जरूर। चलिए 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 चलिए, डन डन डना डन डन। हो जाए तो बताइएगा जरूर। क्लियर? पक्का? डन। चलिए ये लीजिए सर। सर ये भी एच ओ एन ओ टेस्ट अगर आपको याद हो तो, एच ओ एन ओ टेस्ट, इसका काम भी था प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी amines को डिस्टिंग्विश करने का। क्या पूछा है उसने? मिथाइल अमीन। सर आपको याद होगा क्या होने वाला है, ठीक है सर। पानी निकलता है यहां से, क्या निकलता है? पानी निकलता है। पक्का पानी निकलना है, पक्का पानी निकलना है, सोच लो फिर बाद में मत बोलना, बाद में मत बोलना भैया पानी निकाल देंगे, ठीक है। देखिए दो एच एक ऑक्सीजन, क्या बना लेगा? एच टू ओ। फिर सर एन, एन भी गायब, एन भी गायब। अब क्या बचा है देखो जरा, आपके पास बचा सी एच थ्री, एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन। सर एल्कोहल तैयार होता है सर, सर एल्कोहल तैयार होता है। प्राइमरी अमीन का जब भी आप नाइट्रस एसिड के साथ कराओगे एल्कोहल तैयार होता है। क्या तैयार होता है सर? एल्कोहल तैयार होता है। तो बिल्कुल आंसर है alcohol. C for कूट आंसर, सी फॉर कूट आंसर। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए फिर अपन आगे की तरफ चलते हैं बढ़िया और शानदार तरीके से। डन डना डन डन। कैसे सर? डन डना डन डन। चलो स्क्रीनशॉट ले लो एक बार इस क्वेश्चन का। चलिए फोर्टीन्थ हो गया भैया, बढ़िया क्वेश्चन था इसलिए मैंने कहा था भैया इसको लिख लो, इंपॉर्टेंट है। एच ओ एन ओ बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है भाई, ये जो एच ओ एन ओ है ना ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट कहलाता है एच ओ एन ओ टेस्ट, इसलिए कहता हूं इसको बिल्कुल मत छोड़ो, ठीक है। तो मिथाइल अमीन कैसे रिएक्ट कर रहा है सर? मिथाइल अल्कोहल बना रहा है और आपका सी वाला मिल गया क्यूट आंसर। कैसा आंसर भैया? क्यूट आंसर। मैंने कहा बहुत शानदार, एक तरफा बोले तो झकास तरीके से। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन। यस सर, ये लीजिए सर फिफ्टींथ क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन जैसे कि मैंने आपको बताया था। <coughs> क्या बोल रहे हैं sir? Treatment of ammonia with excess of ethyl iodide with yield, क्या बनेगा? ट्रीटमेंट ऑफ अमोनिया किसके साथ? इथाइल आयोडाइड।
ये रहा इथाइल आयोडाइड, ठीक है, इसकी रिएक्शन अमोनिया के साथ। अच्छा अमोनिया को ऐसा लिख दूं क्या? लिख दो ना, कोई दिक्कत थोड़ी है हमको। तो मैंने कहा एक एच और एक आई, एच आई बन के निकल जाएगा और ये जुड़ जाएगा। ओके वेरी गुड, ये बन गया आपका अमोनिया। लेकिन सर एक्सेस बोला है आपने, किसको भैया? इथाइल आयोडाइड को एक्सेस बोला है सर, चलती जाएगी। समझ गए सर हम क्या होने वाला है अब। फिर से एक आई और फिर से एक एच, ओके, और जोड़ दीजिए तो C two H five N ऊपर एच, फिर C two H five, very good. फिर से सर एक और बार, क्या एक और बार C two H five I, बिल्कुल एक आई एक एच, फिर गायब। लीजिए सर एन के साथ जुड़ जाएगा, टर्शरी अमीन बन गया सर। फिर से एक और बार, मैंने कहा यार मानोगे नहीं मतलब, मानोगे नहीं मतलब, मैंने कहा हाँ सर इस बार क्या होगा? आप जानते हैं सी टू एच फाइव ये पॉजिटिव और ये माइनस होगा क्या नहीं होगा? बिल्कुल होगा सर। इसके पास होते हैं लोन पेयर, तो लोन पेयर लेने कौन जाएगा? सी टू एच फाइव। मैंने कहा बहुत बढ़िया, तो सी टू एच फाइव कितनी बार हो जाएंगे? चार बार। एन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज और आई के ऊपर नेगेटिव चार्ज, सर ये बनेगा फाइनल। इसको कहेंगे टेट्रा इथाइल अमोनियम आयोडाइड। क्या कहेंगे सर इसको? Tetra ethyl ammonium iodide, tetra ethyl ammonium iodide, बिल्कुल टेट्रा इथाइल अमोनियम आयोडाइड। देखिए भैया D is the right answer, देखिए भैया D is the right answer. मैंने कहा ही था सर बढ़िया है, एक तरफा आंसर रहेगा, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं होने वाली। जल्दी नोट डाउन करेंगे सर, फटाफट <coughs> जल्दी नोट डाउन करेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन डना डन डन, चल हो गया। मैंने कहा था सर इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, तो फाइनली आपके यहां पर मैंने पंद्रह क्वेश्चन समाप्त करवा दिए। पंद्रह क्वेश्चन यहां पर अपने क्या हो गए सर, समाप्त हो गए बढ़िया और शानदार तरीके से। डरने का नहीं सर, जो डर गया सो मर गया। ठीक है भैया, एकदम बस प्यार से करो, हर एक क्वेश्चन बनेगा सर। अगर नहीं बने तो फिर बताना, अपन सबको देख लेंगे, अपन सबको देख लेंगे, कोई दिक्कत तो नहीं। डन। और फाइनली यहां पर होता है आज समाप्त बढ़िया तरीके से सर। तो ये हो गया अपना एमसीक्यू कहां से कहां तक, क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अभी इसका सेकंड पार्ट भी आएगा सर, <coughs> उसमें भी होंगे फिफ्टीन से ट्वेंटी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सर।
मैंने क्या कहा है, एमसीक्यू का वेटेज बढ़ गया है सर। सर ये जो Multiple Choice Questions होते हैं, एक नंबर के क्वेश्चन होते हैं, इस पे आजकल बहुत ज्यादा ध्यान दे रहा है बोर्ड एग्जाम, तो अपन भी इस पे फोकस करके चल रहे हैं कि कोई दिक्कत कहीं पर नहीं आनी चाहिए, ठीक है। बाकी आप जानते हैं सर, अगर कोई आज फर्स्ट टाइम आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, तब जाके आपको कल से रिकॉर्डेड लेक्चर्स और सारे लेक्चर्स आपको टाइमली मिलने लगेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। रेगुलरली <coughs> आपको इलेवन ट्वेल्थ के लेक्चर्स मैं प्रोवाइड कर रहा हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हंड्रेड एंड वन परसेंट बिल्कुल मजेदार तरीके से हर टीचर लगा हुआ है सर। दूसरी बात आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल हैं, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम पे CBSE और दिल्ली बोर्ड दोनों कवर करवाया जाता है, वहीं हिंदी मीडियम पे CBSE बोर्ड दिल्ली बोर्ड के साथ चार स्टेट बोर्ड को भी कवर करवाते हैं, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. साथ ही साथ वैदिक maths, crash course, spoken English ये भी है। शानदार और मजेदार तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं होती। तो फाइनली मिलेंगे आप कल एक और शानदार लेक्चर में, इसी के आगे बढ़िया मजा आने वाला है, बस बने रहना है आपको मेरे साथ और Magnet Brains के साथ। कितने बजे सर? सेम टाइम सेम जगह। चलिए कल मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।